Aslam.o.alaikum viewers, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। Welcome करती हूँ आप सबका अपना channel makeup review by sadia hasnain.
आज आज
जो रिव्यू मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो एक मशहूर पैलेट का रिव्यू है जो आप लोगों के सामने, आप लोगों को सबको पता है कि ये जो पैलेट है ये कितनी मशहूर है। हर बंदे को ये पैलेट चाहिए, चाहे वो Huda Beauty की रियल पैलेट हो, चाहे वो Huda Beauty की ड्यूब हो। तो आज हम बात कर लेते हैं इस ड्यूब पैलेट के बारे में। मेरे पास जो पैलेट है वो ड्यूब है, असल पैलेट नहीं है। और मैं इस ड्यूब में भी दो किस्म की पैलेट्स आती हैं, एक बिल्कुल रियल जो Huda Beauty से मिलती जुलती होती है और एक पैलेट होती है जो बिल्कुल ही नकम्मी होती है। आज हम जो बात करते हैं वो इस पैलेट की है। आइए चलते हैं अपने प्रोडक्ट की तरफ और आपको बताते हैं कि इसमें क्या नुक्स हैं और इसके क्या फ़ायदे हैं। अब बात कर लेते हैं इस पैलेट की। आप ये देख सकते हैं कि इस सबसे पहले इसकी पैकेजिंग की मैं बात कर लेती हूँ आप लोग के साथ कि इसकी जो पैकेजिंग है वो एक कार्ड बॉक्स की पैकेजिंग है, ऊपर से ये सारी शाइनिंग है और यहाँ पे लिखा हुआ है न्यूड न्यू Huda Beauty. और यहाँ पे आप देख सकते हैं आई शेडो पैलेट है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है नेट वेट 19.7 ग्राम इसका नेट वेट है। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं इसकी बैक साइड की। बैक साइड पे आप देख सकते हैं कि इसकी सारी इंग्रेडिएंट्स इसमें जो ये कह रहे हैं ये इसमें सब कुछ लिखा हुआ है। और जो इसमें जो शेड है वो मिक्स हैं, मखमली है इसमें और टेराकोटा शेड है इसमें, और इसमें मैट शेड भी मौजूद हैं। और यहाँ पे इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इसने यहाँ बॉक्स के ऊपर ही बताया हुआ है कि इसको खोलने के बाद आप इसे 12 महीने इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब कि एक साल इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
और यहाँ पे
हम बात कर लेते हैं कि अंदर से ये कैसी है, और ये भी इधर कुछ भी ऐसा नहीं लिखा हुआ। अब हम बात कर लेते हैं इसके अंदर से कि ये अंदर से कैसी नज़र आती है। और अंदर से कुछ ये इस तरह की है, यहाँ भी जैसे बाहर बनी हुई है वैसे ही ये अंदर से है। और यहाँ पे भी यही लिखा है न्यूड न्यू Huda Beauty. अब हम इसको बैक साइड से देख लेते हैं। बैक साइड पे सेम जैसे बॉक्स पर है वैसा ही इसके बैक साइड पे है सब कुछ। अब हम इसको खोल के देखते हैं और बताती हूँ मैं आपको।
सबसे
अच्छी बात जो इसमें यह है कि इसके साथ एक मिरर दिया गया है, मिरर दिया गया है इसमें, आप ये देख सकते हैं इसका मिरर।
स्मॉल साइज़ बिग साइज़ तक
और अब बात कर लेते हैं हम इसकी शेड्स की।
और
यहाँ पे आप ये देख सकते हैं इसके ये शेड्स। मैंने इस पैलेट को इस्तेमाल करने के बाद आपके साथ इसका रिव्यू शेयर करने लगी हूँ। मैंने अपनी मेकअप वीडियोस में इसे इस्तेमाल किया है, वो आप वीडियोस देख सकते हैं जाके, उसमें भी मैंने इसका रिव्यू दिया हुआ है। और अब मैं इसका जो रिव्यू है बिल्कुल फिर दोबारा देने लगी हूँ आप लोगों को, ताकि आप लोगों को पता चले। मैंने वहाँ कहा था कि मैं इसको और यूज़ करूँगी और फिर आपको इसका रिव्यू बताऊँगी, ताकि मुझे अच्छे से इल्म हो सके कि ये किस तरह काम करती है। एक दो यूज़ में नहीं पता चलता सही, पर मैंने इसको अब अच्छी तरह इस्तेमाल शेयर करने लगी हूँ।
रिव्यू किया और अब मैं आप
और यहाँ पे हम आपको बता दें कि यहाँ पे आपको कितने मैट शेड मिलेंगे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। इसमें हमें इलेवन शेड जो हैं वो मैट मिलेंगे और चार शेड इसमें हमें मिलेंगे टेराकोटा शेड। आप देख सकते हैं मैंने इसे इस्तेमाल किया, इसलिए ये इधर से रिमूव हो चुके हैं ऊपर से, पर ये जो है ये अभी सही है, आप इसे देख सकते हैं। और इसमें जो ये तीन कलर हैं वो आपको मखमली टाइप के मिलेंगे। और अब आपको मैं बता दूं कि इसकी अच्छी बात और इसकी बुरी बात। इसमें अच्छी बात यह है कि ये काफ़ी देर तक रहता है, मतलब कि मतलब अच्छी है, ये काफ़ी देर तक आपकी आइज़ पर रहती है। पर इसमें जो बुरी बात है वो ये है कि ये जो ब्रश है ना, इस पर सही तरह अप्लाई नहीं होती। आप फिंगर से इसे आप अप्लाई करें, बहुत अच्छे तरीके से अप्लाई होती है। अगर किसी को, मैं पहले भी कह चुकी हूँ, अगर किसी को ब्रश चलाने आते हैं सही तरह तो वो इसे इस्तेमाल करने में कामयाब हो सकता है, पर अगर नहीं चला सकता तो वो फिंगर से, आप इसे फिंगर से टैप करके आप इसे लगा सकते हैं अपनी आइज़ पर। उससे इसकी जो पिगमेंटेशन है बहुत ज़्यादा अच्छी है। आप इसको लेंगे, बाय करेंगे तो आपको पता चलेगा अच्छी है या नहीं है।
मैंने ट्यूब ली है तो वो
यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ इसके जो स्वैच हैं। सबसे पहले मैं आपको इसका ये वाला करके दिखा देती हूँ। ये देखें, फिंगर से इसकी जो पिगमेंटेशन है बिल्कुल असल जैसी है, आप ये देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत इसके कलर हैं। और अब मैं आपको इसका ये टेराकोटा शेड करके दिखा देती हूँ। ये देखें, फिंगर से अप्लाई करने में बुरी नहीं है, आपके सामने मैंने इसको अप्लाई किया, माशाल्लाह बहुत अच्छी है। और मैं आपको इसमें से मैट का करके दिखा देती हूँ। और एक मैं आपको इसमें ये कंसील्ड लिखा हुआ है, इस शेड पे चेक करा देती हूँ। ये देखें, और एक मैं आपको इसका ये टेडी शेड चेक करके दिखा देती हूँ। आप ये देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे इसके शेड हैं। आप इस पैलेट को देख सकते हैं, इसमें मैंने आपको करके दिखाए हैं स्वैच।
अब मैं आपको इसको
काफ़ी अच्छी ब्रश के साथ अप्लाई करके दिखाती हूँ कि मैंने हर अपनी मेकअप वीडियो में क्यों इसे इसको नो कहा है लेने को, क्योंकि अगर आप आप फिंगर से तो मेकअप करते हैं तो ठीक है, अगर आप ब्रश से मेकअप करते हैं ना तो आपके लिए ये पैलेट इतनी काम नहीं आएगी, क्योंकि ये फिंगर से मेकअप करने वालों के लिए बिल्कुल अच्छी है। अब मैं आपको ये देखें,
जो बिगिनर्स हैं उनके लिए अच्छी।
ये देखें, ये पाउडरी सा शेड है, ठीक है। इसको हम यूँ करके, और अब मैं आपको इसको यहाँ पे करके दिखाती हूँ। ये देखें, इसकी पिगमेंट इस आई नहीं है इतनी। अब मैं आपको इसका ये वाला शेड, टेराकोटा वाला शेड चेक करा करा देती हूँ ब्रश से। ये देखें, ब्रश पर इतना अच्छा अप्लाई नहीं हो रहा कि हम देखें, या फिर ये ब्रश जो है मेरे पास वो इनको कै, कैच नहीं कर पा रहे, या फिर इनमें इतनी ताकत नहीं है कि ये ब्रश पर आएँ। अब मैं आपको इस पर फिंगर पे चेक करा देती हूँ यही शेड। ये देखें, फ़र्क आपके सामने है। आप फिंगर से अप्लाई करें तो ये कमाल है, और अगर आप ये फिंगर से मैंने लगाया और ये ब्रश से, ठीक हो गया। ब्रश से मैं एक दफ़ा फिर आपको लगा के दिखा देती हूँ। ये देखें, सेकंड ब्रश अप्लाई करने पर आपको ये पिगमेंट इसने बिल्कुल सेम नहीं दी, बहुत कम दी है, पर आप देख सकते हैं। ये देखें, बाकी आपकी अपनी मर्ज़ी है। मैंने पहले भी वीडियो में कहा हुआ है कि ये उनके लिए नहीं सही है जिन्होंने ये ब्रश इस्तेमाल करना है। अगर आपको मेकअप आइज़ बनानी आती है फिंगर के साथ, फिंगर की मदद से जो मेकअप करते हैं उनके लिए ये बेस्ट मेकअप है, ठीक है।
अगर आपको अपनी फिंगर से करना आता है,
और अगर आपको मे भी मेरे ब्रश सही नहीं है, शायद इसीलिए सही अप्लाई नहीं हो रहा, तो अगर आपके पास है आप ले सकते हैं इस पैलेट को। अगर कोई इसे बाय करना चाहता है तो वो कर सकता है बाय, मैं ये नहीं कहती कि ये बिल्कुल बुरी है। आप अगर बाय करना चाहते हैं तो इसे कर सकते हैं। फिंगर से ये आपके सामने ही है, फिंगर से ये अच्छी है, मैं ना बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रही।
मैं आप लोगों के साथ झूठ बोल रही हूँ।
आप ये देख खुद देख सकते हैं ब्रश की अप्लाई करने का तरीका और फिंगर से डिफरेंस आपके सामने, आप खुद इसका जो रिज़ल्ट है वो देख सकते हैं और ख़ुद ही आप अंदाज़ा लगा लें। अगर आपने बाय करनी है तो आप कर सकते हैं और अगर नहीं तो भी आपकी अपनी मर्ज़ी है। रिव्यू मैंने आप लोगों को दे दिया है कि इस पैलेट में अच्छी बात कौन सी है और बुरी बात कौन सी है। अच्छी मुझे ये लगी कि फिंगर के साथ बहुत अच्छी अप्लाई होता है और ब्रश के साथ बिल्कुल भी सही अप्लाई नहीं होता। बाकी आपकी अपनी मर्ज़ी है, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले लें। और यहाँ बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की। प्राइस इसकी रियल प्राइस इसकी सेवन हंड्रेड है और अगर हम इसे लेते हैं लोकल मार्केट से तो मैंने ये फाइव फिफ्टी के करीब ली है। अगर आप भी बाय करना चाहते हैं तो आप भी लोकल मार्केट से इसे आप बाय कर सकते हैं।
पसंद आए उस पर बाय कर सकते हैं।
और अगर आप मुझे लिंक मिला तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, और अगर ना मिल सका तो माजरत मेरी तरफ से, और आप ख़ुद लोकल मार्केट से बाय कर लें, ज़्यादा बेहतर वही रहता है, आप ख़ुद जाके बाय करें।
यहाँ पे उनको चेक।
रिव्यू एंड होता है। मैं फिर मिलूँगी आप लोगों को एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।
अगर कोई सवाल आपके दिल में है, अगर आपने कोई बात मुझसे पूछनी है तो आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं और मैं यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना लिंक दे दूँगी इंस्टाग्राम का, वहाँ भी आप आके डीएम कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं मुझसे बात। और यहाँ कहीं सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, आप उसको प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ वीडियोज़ आ रही होंगी उसको भी वॉच कर लें। मैं फिर मिलूँगी को, अल्लाह हाफिज़।